बिना प्रेगनेंसी से स्तनों से दूध आना, यंग लड़कियां, महिलाएं इस बात से बहुत अधिक घबरा जाती हैं। ये बात तो ठीक है कि ड्यूरिंग प्रेगनेंसी भी ब्रेस्ट से डिस्चार्ज आता है, दूध जैसी चीज आ सकती है और उस दौरान शरीर में प्रोलैक्टिन नाम का हार्मोन बहुत ज्यादा मात्रा में रिलीज होता है, जिसकी वजह से ब्रेस्ट का साइज बढ़ता है और कभी-कभी कुछ महिलाओं में दूध का प्रोडक्शन भी शुरू हो जाता है और जिसकी वजह से निप्पल से डिस्चार्ज भी आता है। डेफिनेटली लैक्टेशन पीरियड में, यानी कि जब दूध पिलाती हुई माताएं हैं, बहुत अधिक मात्रा में प्रोलैक्टिन हार्मोन रिलीज होता है और वो चाहिए भी होता है जिससे दूध का प्रोडक्शन हो और माँ जो है अपने बच्चे को फीड करा सके। बट इन दोनों कंडीशंस के अलावा भी अगर निप्पल से सफेद रंग का डिस्चार्ज आता है तो ये इसको galactorrhea कहते हैं और यह बेसिकली ज्यादातर केसेस में हाइपरप्रोलैक्टिनीमिया यानी कि प्रोलैक्टिन नामक हार्मोन के अधिक होने की वजह से होता है। प्रोलैक्टिन नामक हार्मोन का जो लेवल है वो अप टू पच्चीस नैनोग्राम होता है। इससे कुछ थोड़ा बहुत ऊपर नीचे तो डायर्नल यानी कि सुबह शाम के उसमें भी वेरी कर सकता है। साथ ही साथ इससे भी थोड़ा अंतर पड़ सकता है कि आप स्ट्रेस में तो नहीं हैं। प्रोलैक्टिन बेसिकली ये हार्मोन है जो दिमाग में पिट्यूटरी ग्लैंड से रिलीज होता है और यह एक बहुत इंपॉर्टेंट हार्मोन है। स्तनों से दूध आना सिर्फ महिलाओं की परेशानी नहीं है, कभी-कभी यह पुरुषों में भी देखा जाता है क्योंकि प्रोलैक्टिन हार्मोन उनमें भी रिलीज होता है। तो अगर जरूरत से ज्यादा प्रोलैक्टिन हार्मोन पुरुष में रिलीज होगा तो उनके भी स्तन से दूध या galactorrhea वाली परेशानी हो सकती है। करीब पच्चीस से तीस परसेंट महिलाओं में galactorrhea की समस्या ड्यूरिंग रिप्रोडक्टिव यानी कि पैंतालीस से पचास वर्ष तक की उम्र तक देखी जा सकती है। पंद्रह वर्ष से पैंतालीस वर्ष तक की महिलाओं में यह समस्या अधिक पाई जाती है। पी सी ओ डी की महिलाओं में जिनका थायराइड की हाइपोथायरॉयडिज्म की प्रॉब्लम है, उनमें वजन अधिक होने पर, निपल के स्टिमुलेशन करने पर, इन सब चीजों की वजह से, और सबसे इंपॉर्टेंट कारण है स्ट्रेस। किसी भी तरीके का तनाव होने पर हाइपरप्रोलैक्टिनीमिया होना बहुत कॉमन बात है और इस तरीके के डिस्चार्ज आते हैं। कभी-कभी कुछ मेडिसिन्स भी लेने से यह समस्या का सामना करना पड़ सकता है। कम वॉट में किसी भी तरीके की परेशानी है, इसको यूं ही नहीं छोड़ना है, डॉक्टर को दिखाना है, हार्मोन प्रोफाइल्स अपने चेक कराने हैं और जो भी कारण है फिर उसी हिसाब से उसका निवारण करना है। Thank you.